आज हम दिक् कोज्या तथा दिक् अनुपात में संबंध बताएँगे। मान लीजिए कि एल एम तथा एन किसी सरल रेखा की दिक् कोज्याएँ तथा ए कामा बी तथा सी उसके दिक् अनुपात हैं। तो L is equal to plus minus A upon under root A square plus B square plus C square. M is equal to plus minus B upon under root A square plus B square plus C square. N is equal to plus minus C upon under root A square plus B square plus C square. इसे आप दिक् कोज्याएँ जान गए। दिक् अनुपात आपको मालूम है और उसकी सहायता से हम दिक् कोज्या ज्ञात कर लिए। दो बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा की दिक् कोज्याएँ तथा दिक् अनुपात ज्ञात करना है। माना A x one y one z one तथा B x two y two z two दो बिंदु हैं तथा सरल रेखा ए बी इन्हें जोड़ती है। माना ए बी की दिक् कोज्याएँ एल एम एन है तो ए बी रेखा की दिक् कोज्याएँ x two minus x one upon A B, y two minus y one upon A B तथा z two minus z one upon A B. जहाँ ए बी दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी है और उसको formula A B is equal to under root x two minus x one का whole square plus y two minus y one का whole square plus z two minus z one का होल स्क्वायर से ज्ञात कर लेते हैं। दिक् अनुपात आपका होता है x two minus x one comma y two minus y one तथा z two minus z one. अगर हम ए से दिखाएँ एक्स टू तो A is equal to x two minus x one, B is equal to y two minus y one तथा C is equal to z two minus z one. अब हम आपको प्रक्षेप के बारे में बताएँगे। पहला है, अगर बिंदु का सरल रेखा पर प्रक्षेप, कोई बिंदु बाहर दिया हुआ है और कोई रेखा है उससे प्रक्षेप ज्ञात करना है किसी बिंदु ए का सरल रेखा पर प्रक्षेप बिंदु ए से पी क्यू पर डाले गए लंब का पाद होता है। यहाँ हम देख रहे हैं कि ए से पी क्यू रेखा पर जो लंब ए एम डाल रहे हैं तो एम बिंदु ए का पी क्यू पर प्रक्षेप कहलाएगा। एम बिंदु को पी क्यू रेखा पर ए का प्रक्षेप कहते हैं। अब रेखाखंड का सरल रेखा पर प्रक्षेप, रेखा ए बी का पी क्यू पर प्रक्षेप ज्ञात करना है। देखिए ए बी रेखा दी गई है और पी क्यू रेखा दी गई है, तो ए से ए एम लंब डाला और बी से बी एन लंब डाल दिया। ए से बी एन पर ए सी लंब डाल दिया, तो angle B A C is equal to हो गया थीटा। तो ए बी का पी क्यू पर जो प्रक्षेप है वह एम एन हुआ। अब उसको हम कैसे ज्ञात करते हैं उस पर जरा ध्यान से आप देखिए। रेखा ए बी का पी क्यू पर प्रक्षेप एम एन बराबर ए बी कॉस थीटा, क्योंकि आप जानते हैं कि आधार बटे कर्ण is equal to cos theta, तो ए सी आधार है और ए बी कर्ण है, तो cos theta is equal to A C upon A B, या ए सी की वैल्यू जितनी हो गई वही वैल्यू एम एन की होगी, तो एम एन बराबर हो गया ए बी कॉस थीटा। अब दो बिंदुओं P x one y one z one तथा Q x two y two z two को मिलाने वाली रेखा पी क्यू का उस रेखा पर प्रक्षेप ज्ञात करना जिसकी दिक्कोज्याएं एल, एम तथा एन हैं। तो प्रक्षेप का फार्मूला होता है P Q is equal to mod x two minus x one bracket बंद एल प्लस ब्रैकेट में y two minus y one bracket बंद M plus z two minus z one bracket बंद एन। माड इसलिए दिया जाता है कि हमेशा जो दूरी होती है वह धनात्मक होती है। अगर मान निकालने में ऋणात्मक आ जाता है तब भी हम उसको धन मान लेते हैं। यदि दिक् कोज्याएँ ए बी सी हैं तो प्रक्षेप मॉड एक्स ब्रैकेट में x two minus x one into L plus y two minus y one into M plus z two minus z one N.
Upon under root A square plus B square plus C square. ठीक है, चलो। यदि A minus one two four, B one zero three, C one two three, D two four one, चार बिंदु हैं, तो रेखाखंड ए बी रेखा का सी डी पर प्रक्षेप ज्ञात करें। यदि सी डी का दिक् अनुपात ए बी सी है, दिक् अनुपात के लिए हमने बताया था कि X two minus X one, Y two minus Y one, Z two minus Z one के फार्मूले से A one is equal to two minus one, B is equal to four minus two, C is equal to one minus three, अर्थात A is equal to one, B is equal to two, C is equal to minus two. अब हम दिक् कोज्याएँ ज्ञात करेंगे। सी डी की दिक् कोज्याएँ L is equal to one upon under root one square plus two square plus minus two square, M is equal to two upon under root one square plus two square plus minus two square, N is equal to minus two under root one square plus two square plus minus three square is equal to one upon three comma two by three comma minus two by three. यही सी डी की दिक् कोज्याएँ हैं। इसलिए ए बी का सी डी पर प्रक्षेप फार्मूला आपका कहता है कि mod X two minus X one into L plus bracket में Y two minus Y one M plus Z two minus Z one into N. सबके मान रखने पर X one X two Y one Y two Z one Z two L M N का मान रख दें तो मॉड में ब्रैकेट में one plus one into one by three plus zero minus two into two by three plus three minus four into minus two by three is equal to two by three minus four by three plus two by three. Two by three two by three is equal to four by three, four by three minus four by three is equal to zero, is equal to zero. तो यहाँ पर प्रक्षेप जीरो हो गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, सिद्ध करें कि त्रिभुज A minus one minus two minus three B one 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 तथा C minus three minus five minus seven समरेख हैं। समरेख का मतलब आप जानते हैं कि ए बी सी तीनों बिंदु एक रेखा में हों। तो इसको ज्ञात करने के लिए हम ए बी ज्ञात कर लें और बी सी ज्ञात कर लें तथा ए सी ज्ञात कर लें। अगर ए बी धन ए सी बराबर बी सी के बराबर हो जाए तो तीनों बिंदु एक रेखा में होंगे। तो सबसे पहले हम ए बी ज्ञात करते हैं। यह दो बिंदुओं के बीच की दूरी का फार्मूला का उपयोग हम यहाँ पर करेंगे। क्या फार्मूला दूरी का होता है? Under root x two minus x one का whole square plus y two minus y one का whole square plus z two minus z one का होल स्क्वायर। अब A B is equal to under root one plus one का whole square plus one plus two का whole square plus one plus three का whole square is equal to under root four plus nine plus sixteen is equal to under root twenty nine. B C is equal to under root bracket में माइनस थ्री माइनस वन का whole square plus minus five minus one का whole square plus minus seven minus one का whole square is equal to under root sixteen plus thirty six plus sixty four. हम जानते हैं कि माइनस का स्क्वायर भी प्लस होता है, तो माइनस फाइव और माइनस वन सिक्स हुआ, सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स। इसी प्रकार minus seven minus one minus eight हुआ और उसका स्क्वायर भी हो गया सिक्सटी फोर। तो सब हो गया under root one hundred sixteen, या फोर बाहर ले लें तो बाहर वर्गमूल दो हो जाएगा, तो अंडर रूट ट्वेंटी नाइन। अब हम ए सी बराबर ज्ञात करते हैं under root minus three plus one का whole square plus minus five plus two का whole square plus minus seven plus three का whole square is equal to under root four plus nine plus sixteen is equal to under root twenty nine. A B plus A C is equal to under root twenty nine plus under root twenty nine is equal to two under root twenty nine is equal to B C. ठीक है, तो यहाँ आपने देख लिया।